नमस्ते दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे YouTube channel India old age में। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको जैन धर्म से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न एवं उत्तर के बारे में बताऊंगी और हमने यहाँ पे ऐसे प्रश्नों का कलेक्शन करा है जो परीक्षा में आते ही आते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको पच्चीस छब्बीस क्वेश्चन बता रही हूँ, उनमें से एक आधा क्वेश्चन आपके परीक्षा में अवश्य ही आएगा, इसलिए आप इस वाले वीडियो को अच्छे से देखिएगा, पढ़िएगा, सुनिएगा, ठीक है। तो चलते हैं हम जैन धर्म से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तरों के बारे में जानते हैं यहाँ पर। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने जैन धर्म से संबंधित डिटेल में काफ़ी कुछ आप लोगों को पहले वाले वीडियोज़ में बताया है, तो आप देखिएगा हमारे यूट्यूब चैनल पे जो भी वीडियो हैं, जो भी हम आपको नई इन्फॉर्मेशन देते हैं उनको आप पढ़िएगा, देखिएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन माने जाते हैं? वो हैं ऋषभदेव, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, जैन धर्म में ऐसे भी पूछ सकते हैं कि कितने तीर्थंकर हुए हैं, तो जैन धर्म में चौबीस तीर्थंकर हुए हैं और इनमें प्रथम कौन थे? ऋषभदेव थे। और ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है वो बता देती हूँ यहाँ पर मैं आपको। और तेईसवें जो तीर्थंकर हैं वो पार्श्वनाथ हैं और चौबीसवें जो तीर्थंकर हैं वो महावीर स्वामी थे, ठीक है। और चौबीस जो टोटल चौबीस तीर्थंकर हैं उनके बारे में भी हमने पहले बताया है, तो वहाँ पर चौबीस के नाम दिए हुए हैं, वो आप पढ़िएगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन आता है, किन दो तीर्थंकरों का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है? ठीक है, ये क्वेश्चन भी कई बार आता है। तो भाई ऋग्वेद में कौन से तीर्थंकरों के नाम मिलते हैं? और वो हैं आपके, एक तो आपके ऋषभदेव और एक है अरिष्टनेमी। तो जो प्रथम जो तीर्थंकर हैं ऋषभदेव वो, और बाईसवें तीर्थंकर हैं अरिष्टनेमी। अरिष्टनेमी कौन से? बाईसवें हैं। तो इन दोनों का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है, ठीक है। जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ का पार्श्वनाथ का जन्म कहाँ हुआ था? ठीक है, तो जो जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर हैं पार्श्वनाथ, उनका जन्म काशी में हुआ था और काशी है वह वर्तमान में वाराणसी जो यूपी में है, वाराणसी शहर में काशी स्थित है और ये एक पौराणिक नगरी है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन आता है, जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ? ठीक है, तो ये विवादास्पद प्रश्न है, इसके बारे में कई पुस्तकें तो बताती हैं कि 540 ईसा पूर्व में हुआ और कई बताते हैं कि पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में हुआ, ठीक है।
अब देखिए, जो महावीर स्वामी हैं, उनका जन्म हम मान लेते भाई 540 या पाँच सौ निन्यानवे सा पूरा देख लीजिएगा, इसमें आपको कौन सा सही लगता है। तो ये वैशाली के गणतंत्र राज्य के क्षत्रिय कुंडलपुर में इनका जन्म हुआ था। महावीर स्वामी को किस नदी के तट पर ज्ञान प्राप्त हुआ? तो महावीर स्वामी को रिजुपालिका नदी के तट पर तट पर ज्ञान प्राप्त हुआ था। और ये जम्भीय ग्राम में, ये कहाँ पर है? जो बिहार है उसका जम्भीय ग्राम है, वहीं उसी के पास में रिजुपालिका नदी है, वहाँ पर साल वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, कितने वर्षों की तपस्या के बाद महावीर स्वामी जिन कहलाए? ठीक है, जिन का मतलब क्या होता है सबसे पहले तो ये बताइए। जिन का मतलब होता है विजेता, अर्थात जिसने अपनी इंद्रियों को जीत लिया हो वो जिन कहलाता है। तो महावीर स्वामी हैं वो तीस वर्ष की अवस्था में उन्होंने अपना घर छोड़ा था, गृह त्याग करा था और बारह वर्ष तक उन्होंने तपस्या करी थी, कठोर तपस्या करी थी। और बारह वर्ष में जब तपस्या करने में उनको बारह वर्ष लग गए थे तो बारह वर्ष तक उन्होंने तपस्या की और वो जिन कहलाए थे। और इस समय ये बयालीस वर्ष के थे। बयालीस वर्ष की आयु में इनको आ, मतलब क्या क्या होता है, इनको ज्ञान प्राप्त हो जाता है और ये जिन कहलाते हैं। अब जब तपस्या के बाद महावीर स्वामी को ज्ञान प्राप्त हो जाता है तो ये जिन भी कहलाते हैं। इसके अलावा भी इनको कई नामों से भी जाना जाता है, जैसे केवलिन, अर्ह, अर्ह का मतलब क्या होता है? योग्य, निर्ग्रंथ, नि, निग्रंथ, निग्रंथ मतलब बंधन रहित भी इनको कहा गया। कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं कि भाई महावीर स्वामी को अन्य और किन किन नामों से जाना जाता है, तो जैसे केवलिन, जिन, अर्ह, निर्ग्रंथ, ठीक है। अब देखिए महावीर स्वामी की मृत्यु कहाँ हुई, तो वो हुई थी पावा में। पावा को पावापुरी भी कहा जाता है, ये बिहार राज्य में स्थित है, ठीक है। फिर आता है अगला क्वेश्चन, किस ग्रंथ में महावीर स्वामी के ज्ञान प्राप्त का सविस्तार वर्णन मिलता है? वो है कल्पसूत्र। महावीर स्वामी ने पांचवा कौन सा पंच महाव्रत में जोड़ा था? कौन सा जो व्रत है वो पंच महाव्रत में जोड़ा? वो है ब्रह्मचर्य। और पहले जो चार पांच महाव्रत थे उसमें जो चार और महाव्रत थे वो किसने जोड़े थे? वो जोड़े थे आपके जो तेईसवें तीर्थंकर है पार्श्वनाथ, उन्होंने वो कौन कौन से थे? सत्य, अस्तेय, अहिंसा, अपरिग्रह, ठीक है, चार वो थे। और फिर चौबीसवें तीर्थंकर थे हमारे महावीर स्वामी, उन्होंने पांचवा जोड़ा था ब्रह्मचर्य, ठीक है। उसके बाद आता है जैन दर्शन के सप्तभंगी ज्ञान को क्या कहा जाता है? वो है स्यादवाद, ठीक है। जैन दर्शन ज्ञान का स्रोत किसे मानता है? प्रत्यक्ष, अनुमान और शब्द को। कौन से जैन तीर्थंकर को कला में सर्प कला से युक्त प्रस्तुत किया जाता है? वो है पार्श्वनाथ, इनका ये चिन्ह भी था सर्प। जैन धर्म में संवर एक ऐसी अवस्था है जिसमें जब नए कर्म का प्रवाह रोक दिया जाता है, अर्थात संवर किसे कहा जाता है? तो जब नए कर्मों का प्रवाह रोक दिया जाता है वो क्या कहलाता है? संवर कहलाता है। जैन धर्म में निर्जरा किस अवस्था को कहा जाता है? तो निर्जरा कहा जाता है कर्म परमाणुओं के पूर्ण विनाश को सूचित करने वाली अवस्था को निर्जरा कहा जाता है। जैन धर्म के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह कर्मवाद में विश्वास करता है, यह कर्मवाद में विश्वास नहीं करता, यह कर्मवाद के बारे में मौन है, यह कर्मवाद की भर्त्सना करता है। तो जैन धर्म में यह कर्मवाद में विश्वास करता है। कौन सा पर्वत जैनों में पवित्र माना जाता है? वो है चंद्रगिरी पर्वत। जैन दर्शन के अनुसार सृष्टि की उत्पत्ति कितने द्रव्यों से हुई? वो है आपके छह द्रव्य। और ये छह द्रव्य हमने पहले भी आपको बता दिए हैं, वो कौन कौन से हैं? जीव, पुद्गल, धर्म, अधर्म, आकाश और काल, ठीक है। जैन धर्म में किस सिद्धांत पर सबसे अधिक बल दिया गया है? वो है अहिंसा का सिद्धांत। जैन धर्म को दक्षिण भारत ले जाने का श्रेय किसे दिया जाता है? भद्रबाहु को। जैन धर्म का प्रथम अधिवेशन कहाँ तथा किसकी अध्यक्षता में हुआ था? ये पाटलिपुत्र में तथा स्थूलभद्र की अध्यक्षता में हुआ था। और जो प्रथम जैन संगीति है ये तीन सौ ईस्वी में और चंद्रगुप्त मौर्य के काल में हुई थी। और ये इसमें क्या मतलब हुआ, इसमें जो प्रथम जैन संगीति है इसमें महत्वपूर्ण काम क्या हुआ था कि जो जैन धर्म है वह श्वेतांबर और दिगंबर दो संप्रदायों में विभक्त हुआ था। जैन अनुयायियों द्वारा आयोजित दूसरी महासभा का अधिवेशन कहाँ तथा किसके अध्यक्षता में हुआ था? यह वल्लभी गुजरात में क्षमा श्रमण की अध्यक्षता में हुआ था और यह 512 ईस्वी में हुई थी। और इसका कार्य क्या था? धर्म ग्रंथों को अंतिम रूप में संकलित कर लिपिबद्ध किया गया, ठीक है। जैन धर्म के श्वेतांबर तथा दिगंबर संप्रदाय कब अस्तित्व में आए? प्रथम जैन संगीति के बाद, ठीक है।
जैन धर्म से संबंधित ग्रंथों को क्या कहा जाता है? अंग, उपांग और पूर्व। ठीक है, तो आज हमने यहाँ पर इन महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में पढ़ा है। आगे के वीडियो में हम जैन धर्म से संबंधित और अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में आपको बताएंगे, तो वीडियो को कंटिन्यूस देखिएगा। धन्यवाद।